दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जियो के cloud pc के बारे में। अब आपने पीसी तो बहुत सारे सुने होंगे, लैपटॉप सुने होंगे कि यार लैपटॉप निकालने वाला है जियो। अब ये jio cloud pc क्या है, cloud pc के बारे में आपने बहुत कम लोगों ने आपने से सुना होगा। मैं यहाँ पर इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये cloud pc kya hota hai और जियो का cloud pc कैसे काम करेगा और वो आपके कहाँ पर यूज़ आ सकता है और किस तरह से ये जो है पूरा जो हम यूज़ करते हैं पीसी लैपटॉप्स वगैरह यूज़ करते हैं उसको पूरा चेंज करने वाला है। तो इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, पूरा नॉलेज मिल जाएगा और ये भी पता चल जाएगा कि ये jio cloud pc क्या है। तो सब कुछ डिटेल में बताऊंगा आफ्टर this intro. दोस्तों अभी तक जो भी आप सिस्टम यूज़ करते थे उसमें रैम होती थी, हार्ड ड्राइव होती थी, प्रोसेसर होता था और पूरा एक सिस्टम होता था कंप्लीट, उसमें डिस्प्ले वगैरह कीबोर्ड वगैरह सब होते थे। तो अभी जब आप यूज़ कर रहे हैं तो आप जो भी काम कर रहे हैं वो आप ही के सिस्टम में रहेगा। अगर फिर चाहे नेट नहीं हो तो भी आपका काम हो जाएगा, नहीं कि आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है लैपटॉप में, आप जो है उसको यूज़ कर रहे हैं। आपने वर्ड फाइल बनानी है बना ली, पीपीटी बनानी है बना ली, आपने वीडियो एडिटिंग करना है कर ली, गेमिंग करना है कर ली, सब ऑफलाइन कर लिया, इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ी, सब ऑफलाइन आप कर सकते हैं उस लैपटॉप सिस्टम जो भी अभी करंटली आप यूज़ कर रहे हैं उसमें। बट अभी जो है आगे समय आने वाला है cloud pc का, और उसी को देखते हुए रिलायंस जियो ने यहाँ पर cloud pc लॉन्च किया है। अब ये cloud pc कैसे काम करेगा? नॉर्मल पीसी आपको सभी को पता है कि कैसे काम करता है, इंटरनेट नहीं हो तो भी वो काम कर जाएगा, तो भी हम उसमें जो हमारा नॉर्मली जो बेसिक काम है वो सब कर सकते हैं, यानी कि पीपीटी बनाना जो भी काम है, वीडियो एडिटिंग वगैरह ये सब कर सकते हैं। बट जो cloud pc होगा ये थोड़ा सा अलग होगा, मतलब ये एक एडवांस वर्जन है पीसी का। एक तो ये सबसे छोटा होगा, मतलब एकदम छोटा सा ही होगा, एक डब्बा जो सेटअप बॉक्स हम बोल सकते हैं, या फिर जो हमारे यहाँ पर मोडेम लगे हैं वाईफाई के, उस तरह का ये डब्बा होगा। जो आपने अगर थिन क्लाइंट देखा है तो उस टाइप का ये डब्बा होगा। बट थिन क्लाइंट एक पूरी कंप्लीटली अलग चीज़ है, उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पर cloud pc की। cloud pc में क्या होगा, जो भी आप जैसे चाहते हैं कि मुझे एक फॉर एग्जांपल एक पीसी में 8 GB RAM चाहिए, फॉर एग्जांपल i3 वाला प्रोसेसर चाहिए, इतनी TB की हार्ड ड्राइव चाहिए या SSD चाहिए, वो आपने चूज़ कर ली। जी हाँ, मैं बोल रहा हूँ कि आपने चूज़ कर ली। cloud pc में एक ऑप्शन आएगा, आप चूज़ कर लो कि यही आपको चाहिए और उसका मंथली पेमेंट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल उसका मंथली पेमेंट आता है 200 रुपये या 300 रुपये, ये एग्जांपल बता रहा हूँ, इतना सस्ता बिल्कुल भी नहीं होने वाला। 200 रुपये 300 रुपये आप दे रहे हैं, ठीक है, और वो आपका जो कैलकुलेशन है, जितना उसमें पावर है, वो आपको पूरा आउटपुट लाके देगा। तो ये जो आपने एक पूरा पैकेज बना लिया कि हाँ ये इतनी ग्राफिक कार्ड होगी और ये सब होगा उसमें, और ये आपका मंथली बिल आएगा। फॉर एग्जांपल आपने सब कुछ चूज कर लिया और उसका अलावा यहाँ पर बिल आया आपका 500 रुपये का। ये पूरा कंप्लीटली एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, इतना सस्ता नहीं होने वाला, बट मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि 500 रुपये आपका यहाँ पर कंप्लीट हुआ, 500 रुपये आप महीने के दे रहे हैं और आप क्या यूज़ कर रहे हैं, आप मतलब आप जो अफोर्ड नहीं कर पाते थे, यानी कि यहाँ पर देखिए आप 500 रुपये में कोई पीसी नहीं ले जा सकते हैं। यानी कि मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ये थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा, ज़्यादा भी नहीं होगा, यानी कि 20-25 हज़ार नहीं होगा, बट स्टिल ये 1500 2000 रुपये हो सकता है। मतलब 2000 में आपको ये कॉन्फ़िगरेशन यानी कि 8 GB की रैम, i3 processor latest वाला, 256 GB या 512 GB की SSD का स्टोरेज और ग्राफिक कार्ड मिल सकती है 4 GB की, ये सब मिल सकता है सिर्फ 2000 मंथली पे करके। तो आप सोचिए कि क्यों आप इसको लेना पसंद करेंगे या नहीं। बिल्कुल से हर कोई लेगा, क्यों नहीं लेगा। सिर्फ आपको 2000 रुपये देना है और ये कॉन्फ़िगरेशन आपको मिल रहा है जिसमें आप गेमिंग कर सकते हैं, जिसमें आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, आपका सारा काम कर सकते हैं। सिर्फ आपको ज़रूरत क्या है, एक बॉक्स की, जो कि ये जो आप इनपुट देंगे, यानी कि आपको कोई भी एक गेमिंग करना है तो आप इनपुट देंगे, यहाँ से आपके पास कीबोर्ड रहेगा, एक बॉक्स रहेगा, jio cloud pc बोल सकते हैं उसको कि jio cloud pc, वही बोला है जियो ने कि jio cloud pc रहेगा वो। तो jio cloud pc में क्या होगा, एक इंटरफेस रहेगा सिर्फ वो इन्फॉर्मेशन इंटरनेट तक ले जाने के लिए, यानी कि क्लाउड जो है जियो का क्लाउड है वहां तक ले जाने के लिए, जो आप इन्फॉर्मेशन जो इनपुट आप दे रहे हैं वो सिर्फ क्लाउड तक ले जाएगा और वहां पे प्रोसेसिंग होगी। पहले क्या होता था, हम लैपटॉप में करते थे और हमारा जो लैपटॉप में जो प्रोसेसर है वो प्रोसेस करता था। अब वो नहीं होगा। अब क्या होगा, हम जो भी इनपुट दे रहे हैं वो डायरेक्टली जाएगा क्लाउड में, क्योंकि हमारे पास 5G आ चुका है। तो 5G को देखते हुए अभी अभी AGM चला है, AGM हुआ है रिलायंस जियो का, उसमें 5G को देखते हुए ये स्पीड हम धीरे धीरे 5G और 6G पे जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो cloud pc है तो उनको हम यूज़ कर सकते हैं, यानी कि 4G या 3G में तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, और जहाँ तक मुझे लग रहा है 5G में भी नहीं कर पाएंगे इंडिया में तो, क्योंकि 5G की स्पीड भी मुझे नहीं लग रहा है इतनी होगी कि हम क्लाउड जो है वो PC use कर पाएँ। बट स्टिल यहाँ पर अभी लॉन्च करने वाला है रिलायंस जियो अपना cloud pc, तो इसी के बारे में ये डिटेल आपको बता रहा हूँ कि cloud pc क्या होगा, रिलायंस जियो का cloud pc किस तरह से काम करेगा। तो ये इसी तरह से काम करेगा कि एक सिर्फ डब्बा होगा, उसमें से सिर्फ आपको एक जो कमांड देना है कि आपको करना क्या है, वो कमांड जाएगी डायरेक्टली जियो के क्लाउड में, उनके सर्वर में, और वहां पर जो आपने पीसी जो कॉन्फ़िगरेशन सिलेक्ट किया था उसमें वो प्रोसेस होगी और वो प्रोसेस होके फिर आपके पास आउटपुट आपकी स्क्रीन पे दिख जाएगा। तो ये पूरा क्लाउड में होगा, यानी कि जो आपका CPU है वो रखा है कहीं सर्वर में और आप यहाँ पर सिर्फ कीबोर्ड, माउस और डिस्प्ले लेके बैठे हैं, ये समझ लीजिए, विथ गुड इंटरनेट स्पीड। यानी कि आपको यहाँ पर सिर्फ किसकी ज़रूरत है, एक अच्छी इंटरनेट स्पीड की, जो कि मिनिमम होना चाहिए मेरे ख्याल से 500 या 600 Mbps की स्पीड आपके पास होना चाहिए। अदरवाइज वो फिर मतलब नहीं आएगा कि आप एक स्लो कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं, उस तरह से आउटपुट आएगा। गेमिंग वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे उसमें। अगर 1 GB पे इसकी स्पीड आपको मिलती है तो गेमिंग भी कर सकते हैं उसमें, मतलब आपको करना कुछ नहीं है। वो cloud pc जो आएगा वो बहुत ही सस्ता आएगा, नहीं कि वो करीबन 5-6 हज़ार रुपये आपको मिल जाएगा। cloud pc आपने ले लिया 5-6 हज़ार रुपये का जो डब्बा आता है वो। अब उसमें आप चूज़ कर लीजिए कि आपको मंथली जो है वो पीसी की रिक्वायरमेंट कितनी है, यानी कि आपको अभी लग रहा है कि इस महीने मेरा काम कम है तो मैं 4 GB या 2 GB पे शिफ्ट कर जाऊंगा, रैम में कम कर लूँगा, स्टोरेज कम कर लूँगा, ये सब कम कर लूँगा। और अगर आपको लग रहा है कि यार अगले महीने मुझे अच्छी हैवी एडिटिंग करनी है, गेमिंग करनी है, तो आपको पीसी आप तुरंत अपग्रेड कर लीजिए, वन क्लिक में उसी टाइम पे अपग्रेड हो जाएगा। तो ये कितना अच्छी बात है कि हम इतना जल्दी तो हमारा पीसी नॉर्मल हम अपग्रेड नहीं कर सकते, बट हमारा प्लान हम चेंज कर सकते हैं। तो मतलब देखिए आपके कितना चेंजेस यहाँ पर आने वाला है टेक्नोलॉजी में कि आप एक क्लिक पे आपका पूरा पीसी चेंज कर देंगे, आप जिसमें काम कर रहे हैं वो पूरा चेंज हो जाएगा, तो आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी और ना आपकी फाइल के कुछ होगा, कुछ किसी के भी कुछ नहीं होगा, डायरेक्टली आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, आपका प्रोसेसर इंक्रीज हो जाएगा और रैम भी बढ़ जाएगी और ग्राफिक कार्ड भी बदल जाएगी। तो इसमें कितना हमको बेनिफिट मिलने वाला है। सिर्फ आपको एक मंथली कुछ यहाँ पर पे करना है और आपको ये नया पीसी मिल जाएगा। तो ये इसको बोलते हैं cloud pc. तो रिलायंस जियो यही लॉन्च करने वाला है बहुत ही जल्दी। मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए आपके जो पीसी है अभी उसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है और आपने कितने में उसको लिया था, आप ये कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, यार जो सोच रहे हैं कि यार cloud pc क्या होता है उसके बारे में ये वीडियो उनको जरूर से शेयर कर सकते हैं। और आपको अगर आपको ये समझ में नहीं आया है तो फिर से एक बार इस वीडियो को रिवाइंड करके देखिए, I hope आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा टेक्निकल है बट स्टिल बहुत ही मैंने इजी तरीके से समझाया कि किस तरह से ये जो cloud pc क्या होता है और किस तरह से ये काम करने वाला है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है जरूर से वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाली वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.